Hello friends, welcome to your channel Wafadardogs में आज आपका एक बार फिर स्वागत है। मेरा नाम है दीपक और जो मैं आज की वीडियो लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ कि हम पपी को winters में कैसे उसको सेफ रख पाएँ और ताकि उसकी तबीयत ख़राब ना हो। तो आज का वीडियो उसी के ऊपर है। तो चलिए मैं आपको जुगाड़ बताता हूँ कैसे मैंने जुगाड़ करा है कि पपी को ठंड ना लगे और उसको कोई जुकाम भी ना हो। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए और समझिए कि कैसे हम अपने पपी को winters में प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये वीडियो उन्हीं के लिए है जिनके स्मॉल डॉग्स होते हैं, स्मॉल पपीज़ होते हैं और जिनको थोड़ा खतरा रहता है कि कहीं वो सर्दी की चपेट में ना आ जाएं बच्चे। तो ज़रूर देखिए वाली वीडियो। तो फ्रेंड्स देखिए, ये है हमारा रूम हीटर और अगर आपके घर में रूम हीटर है तो बहुत अच्छी बात है। आप अपना जो रूम का टेम्परेचर है उसको नॉर्मल करके रखिए ताकि पपी को बिल्कुल ठंड ना लगे। तो बहुत ही बेनिफिट रहेगा। देखिए हमारा पपी है छोटा सा हमारे पास, तो हमने इसको स्वेटर भी पहना रखा है। आप एक स्वेटर भी लेके आइए पपी के लिए जो उसके साइज़ का हो और निकले ना हो बिल्कुल आसानी से, अगर वो निकालना भी चाहे तो। देखिए, और आप जानते ही हैं नॉर्थ साइड, नॉर्थ इंडिया में कितनी ज़्यादा ठंड पड़ती है। ये देखिए हमारा बच्चा, ये बड़ा है, इसको भी हमने स्वेटर पहना रखा है। ये हमारा मिस्टर जेडी है। आपने काफ़ी वीडियोज़ में देखा होगा, हमारी प्रीवियस वीडियो में ये आता रहता है बच्चा हमारा। और ये अमेरिकन बुली है और बिल्कुल भी ये हार्म नहीं, हार्म नहीं करते ये छोटे पपीज़ को, बिल्कुल फ्रेंडली होते हैं ये और बहुत ही प्रोटेक्ट करता है इस पपी, पपी को भी। ओ बच्चे देखिए पूरा खेलने के मूड में है पपी। हाँ बस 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 बस, बैठ जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा, sit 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 sit. तो ये रहा हमारा छोटा पपी। तो अगर आपके घर में रूम हीटर है तो बहुत अच्छी बात है। और आप रूम हीटर को भी सारी रात नहीं चला सकते because क्योंकि उससे कहते हैं रात को चला के नहीं सोना चाहिए, लाइफ थ्रेटनिंग का भी थोड़ा सा उसमें ख़तरा रहता है। तो बट एक ये जो हमारा रूम हीटर है ये थोड़ा ऑयल, ऑयल वाला ऑयल रूम हीटर है, इसमें आप कोई टेंशन नहीं है, पूरी रात भर चला के भी सोइए। तो फ्रेंड्स जो बंदे रूम हीटर जिनके पास नहीं है या वो अफोर्ड नहीं कर सकते तो उनके लिए मैं एक बहुत ही सस्ता जुगाड़ लेके आया हूँ। देखिए ये मैंने एक बल्ब लगा रखा है। देखिए आपको बल्ब की नीड होगी और एक होल्डर चाहिए होगा। और कोई भी आप नियर बाय इलेक्ट्रीशियन में चले जाइए और उसको बोलिए कि एक ऐसा मतलब एक वायर कनेक्ट कर दे। और देखिए ये सौ वाट का हमारा बल्ब है, ठीक है। और इसको मैंने नीचे आ, कंबल दे रखा है और इसका टॉय रख रखा है बच्चे का, पपी का, जो मैंने आपको दिखाया। तो ये एक वायर है कनेक्ट, वो आप अपनी लेंथ के हिसाब से एडजस्ट करिए कि आपका पॉइंट कितनी दूर है। तो ये देखिए मैंने ये भी इसमें लगा रखा है। तो अब ये देखिए, मैं इसको जला के दिखाता हूँ। आप जलाएंगे तो फ्रेंड्स क्या होता है, ये बल्ब थोड़ा हीट देते हैं, हीट प्रोड्यूस करते हैं, तो पपी को ऑटोमेटिक इसमें हीट महसूस होगी अपनी उसकी बॉडी पे। तो आराम से पपी रात भर यहीं सोता रहेगा। जब वो खेल के थक के सो जाए, खेलेगा तो थक के यहीं पर ही आ जाएगा आपका पपी और यहीं रेस्ट करेगा। और जैसे कि ये पपी भी बिल्कुल यहीं पर ही आया था खेल कूदने के बाद, आराम से यहीं पे ही सोता है। तो इसको आप रात भर जला के भी छोड़ सकते हैं, बस थोड़ा एक ध्यान रखिए, थोड़ी सी हाइट इसकी ज़मीन से थोड़ी सी ऊपर भी होनी चाहिए। और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है और सबसे बढ़िया जुगाड़ है, क्योंकि इसमें क्या होता है, थोड़ी थोड़ी हीट आती रहती है बल्ब में, तो इसको हीट अच्छी लगती है बच्चे को रात भर कि वो एक गर्म महसूस करता है बच्चा अपने आप को, और ठंड भी नहीं लगेगी बच्चे को, आपके बच्चे को ऐसे। ये देखिए, ये देखिए। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा, थोड़ा सा आप दीवार से बल्ब को थोड़ा दूर रखिए, और जैसे मेरी वुडन मैंने इससे थोड़ा सा दूर रखा हुआ है ताकि इसकी हीट यहाँ पर ना आए पूरी रात भर। और ज़्यादा अगर दीवार के टच भी रहेगा, मैंने देखिए थोड़ा सा जुगाड़ यहाँ भी कर रखा है, इसको थोड़ा सा अलग मतलब पीछे कर रखा है ताकि दीवार के साइड में ना जाए बल्ब, और दीवार के साइड जाएगा तो निशान आने के खतरे हैं यहाँ पर, तो इसको आप थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करिए। और रात को तो आप ज़रूर ज़रूर मस्ट जला के छोड़िए बल्ब। तो गाइस ये छोटी सी वीडियो बहुत मैंने मेहनत से बनाई है, आपको कैसे लगी प्लीज़ आप कमेंट करके बताइए। और अगर वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो की अच्छी लगी तो प्लीज़ आगे शेयर करिए और कमेंट भी करके बताइए हमें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हुआ तो प्लीज़ सब्सक्राइब the channel. और ये हमारा अमेरिकन बुली है मिस्टर जेडी, और जैसा कि ये शक्ल से लगता है डेंजर लगता है, पर बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल सॉफ्ट हार्टेड नेचर के होते हैं अमेरिकन बुली, अगर आपका अमेरिकन बुली प्योर है तो। एंड गाइज अगर आप अमेरिकन बुली भी लेना चाहते हैं तो हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, कोई भी ब्रीड लेना चाहते हैं आपको ओरिजिनल ब्रीड मिलेगी हमेशा, और हमारी डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया है। तो हम रूम हीटर भी चलाते हैं, जैसा कि अगर ज़्यादा ठंड लगती है थोड़ी देर रूम हीटर चलाते हैं, फिर रात को तो हम जब रूम नॉर्मल हो जाता है तो फिर हम इसको बल्ब लगा के छोड़ देते हैं बच्चे को यहीं पर ही, यहीं आराम से बैठता है हमारे रूम में। तो ये सबसे सस्ता सस्ता जुगाड़ है, और हमारा जुगाड़ पसंद आया हो आपको ये बल्ब वाला तो आप औरों को भी बताइए आगे।
ये जेडी है मिस्टर हमारा बहुत ख्याल रखता है बच्चों का, जो भी बच्चे हमारे पास होते हैं कभी उनको हार्म नहीं करता। ये देखिए, ये बच्चा फुल मस्ती में खेल रहा है जेडी जेडी के साथ, पर जेडी इसको कभी भी कुछ भी टच भी नहीं करता। ये देखिए, ये देखिए शैतान को। ये हमारा toypom है और toypom लेना चाहते हैं आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। Okay guys, bye, over and out, take care. एक बार हम आपको toypom से मिला देते हमने। अब बेटे ओए बस ओए जेडी क्या हो गया बच्चे को, क्या हुआ? पर जेडी कभी भी इन छोटे पपीज पे नहीं बाग करता, कभी भी नहीं भौंकता इन पे। बाहर से अगर डॉगी की कोई आवाज़ आती है तो उन पे ज़रूर शाउट करता है या कोई आता है। ये देखिए फुल मस्ती में है अभी। हाँ बेटे बस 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 बस। हाँ ये भी कह रहे हैं मेरे को toypom को प्यार कर रहे हो तो मेरे को भी करो, है ना, तेरे को भी प्यार करें है भाई। Okay guys, okay guys, bye, take care and out.